Hello students, welcome to EduHub. EduHub online classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ एक नई वैकेंसी जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आई है उसके बारे में पूरा डिटेल में एनालिसिस करूंगा। दोस्तों देखो दोस्तों, ये वीडियो थोड़ा जरूर बड़ा बनेगा क्योंकि मैं आपको एज ग्रुप के बारे में बताऊंगा, मैं आपको सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बताऊंगा, मैं आपको वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बताऊंगा, मैं आपको education qualification के बारे में बताऊंगा, मैं आपको बताऊंगा कि इसका फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है। तो एक ही वीडियो को आपको देखना है और आपको इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी मैं आज ही डिलीवर करूंगा। ठीक है, तो ये जो वैकेंसी किसने निकाली है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने निकाली है, SBI। ठीक है, रिक्रूटमेंट क्या है? Special grade officer in State Bank of India, regular basis, regular basis पर है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे नहीं है। <coughs> Sorry, recruitment of special grade officer S C S C O, special grade officer की स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रेगुलर बेसिस पर। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया, आज से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट है 8 अक्टूबर। आज 18 सितंबर से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया और 8 अक्टूबर को खत्म हो जाएगा। पहली बात क्लियर हो गई आपको एकदम। अब हम बात करते हैं पोस्ट की कि कौन-कौन से पोस्ट आए हैं इसके अंदर। तो इसमें है deputy secure, deputy manager security और मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट। ठीक है, दो पोस्ट है। और भी Notification आया है, पहले इस Notification को पूरा देखेंगे, उसके बाद दूसरे Notification के ऊपर भी चलेंगे। इसमें हम बात कर रहे हैं डिप्टी मैनेजर सिक्योरिटी और मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट, इन दोनों की वैकेंसी आई है। ग्रेड है सेकंड ग्रेड। इसमें टोटल पोस्ट आप यहां पे देख सकते हो, general, OBC, SC, ST and EWS का भी प्रोविजन है। टोटल है ये 11, 17 और 5। अगर आप इसको टोटल करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 11 में 5 जोड़ो 16, 16, 16, 32, 33 एंड 1 ये और है, तो 33, 34 सीटों का बारे में बताया गया है। टोटल 34 सीट है। एज क्या है? 25 से 40 और इस वाले में है मैनेजर में है 25 से 30। तो एज भी अच्छी दे रखी है, आप सबकी एज इसके अंदर कवर हो सकती है। 25 से लेकर 40 वाला भी फॉर्म भर सकता है। किसके लिए? 25 से 40 है डिप्टी मैनेजर के लिए और मैनेजर के लिए है 25 से लेकर 35 तक। क्लियर? अब देखो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा। सिलेक्शन के लिए आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना।
कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं होगा। आपका जो आप अपना डिटेल सेंड करेंगे उसका शॉर्टलिस्ट होगा, शॉर्टलिस्ट के बाद आपका इंटरव्यू होगा, केवल इंटरव्यू से आपका सिलेक्शन होगा। दोनों पोस्टों के लिए केवल इंटरव्यू ही होगा, इस चीज को भी आप ध्यान रखें, ठीक है। आगे देखो, प्लेस ऑफ पोस्टिंग, कहां पे पोस्टिंग हो सकती है, तो आपकी पोस्टिंग जो है all over across the bank, India के अंदर कहीं पे भी। और इसके लिए कॉर्पोरेट सेंटर मुंबई, जो ये मैनेजर है रिटेल मैनेजर, इसके लिए तो आपको मुंबई के लिए सिलेक्शन दिया जाएगा, लेकिन जो ये है, अ, डिप्टी मैनेजर, इसके लिए आपको across the in, across the bank, यानी कि आपको पूरे इंडिया के अंदर कहीं पे भी पोस्टिंग मिल सकती है। क्लियर? कोई कंफ्यूजन अभी तक आपको? मैंने एकदम क्लियर करके समझाऊंगा जिससे आपको एक ही वीडियो के अंदर यह पूरा नोटिफिकेशन समझ में आ जाए, ठीक है। पोस्ट देख लिया, एज देख लिया, 25 से 40 डिप्टी मैनेजर और मैनेजर की 25 से 35। अब हम बात करते हैं post and grade education qualification और वर्क एक्सपीरियंस की। हमें इस पोस्ट के साथ में कैसा एक्सपीरियंस चाहिए और कैसा क्वालिफिकेशन चाहिए, आओ चेक करते हैं। पहले हम बात करेंगे डिप्टी मैनेजर की। जब हमने डिप्टी मैनेजर की बात करी तो इसमें बेसिक ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए बंदा, केवल बीकॉम, बीएससी, बीबीए जो भी ग्रेजुएशन है वो चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। इसके अलावा जो, अ, वर्क एक्सपीरियंस है उसके बारे में बताना चाहूंगा। Minimum, minimum 5 year commission service in army, navy, air force और a police officer, not below the rank of ASP and deputy SP with minimum 5 year service in that rank or officer or identi-, identical rank with minimum 5 year service in paramedical paramilitary force. समझ में आ गया आपको क्या चाहिए? 5 ईयर का जो है एक्सपीरियंस चाहिए मिनिमम, आर्मी में हो, नेवी में हो या एयरफोर्स में हो, और police officer not below the rank A, ASP होना चाहिए, डिप्टी एसपी होना चाहिए, इन्हीं को ही कंसीडर किया जाएगा। क्लियर हो गया आपको? तो आपको ग्रेजुएट चाहिए और 5 ईयर का जो है आपको मिनिमम ये एक्सपीरियंस चाहिए। अब हम बात करेंगे किसकी, मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट की। जो ये मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट है इसके बारे में, इसका बेसिक क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एमबीए हो या पीजीडीएम हो और post graduate degree and full time B BTech in information technology, IT के अंदर बीई या बीटेक किया हुआ हो तो भी चल सकता है, ठीक है। Computer, computer science, electron, electronics, electronics and communication, electrical and electrical electronics और a combination of this stream.
एमबीए चल जाएगा, पीजीडीएम चल जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री अगर बीई और बीटेक फुल टाइम किया हुआ है तो भी चल जाएगा। Computer, computer science, electronic, electronics, electronics and communications, electronical and electronics और a combination of this stream, तो ये सब इसमें अप्लीकेबल है। ठीक है, प्रिफर्ड क्वालिफिकेशन किनको प्रिफर्ड दिया जाएगा? Preference will be given to candidate who po-, who passes MBA, PGDM, post graduation management degree with specialization in finance and marketing. जो एमबीए किया हुआ है फाइनेंस एंड मार्केटिंग के साथ उसको प्रीफर दिया जाएगा, साफ-साफ बताया गया है। ठीक है, और क्या नॉलेज होना चाहिए? प्रोडक्ट डेवलपमेंट का नॉलेज होना चाहिए, प्रोडक्ट मैनेज कैसे करें, digital innovation, business strategy, marketing का नॉलेज होना चाहिए and excellent communication and leadership का स्किल आपके पास होना चाहिए। ये आपके पास एक्स्ट्रा है, ये स्किल्स भी होने चाहिए। उसके बाद minimum 48 month, minimum 48 month experience as an executive in supervisory management role in scheduled commercial bank in product development in the retail financial domain, personal loan and educational loan, gold loan, consumer durable loan, car and two wheeler loan. तो आपको ये 48 मंथ का एक्सपीरियंस भी चाहिए executive in supervisory management role किसी भी कमर्शियल बैंक के अंदर। ठीक है, experience in working directly with development and financial and functional teams will be preferred. Experience जिसका working directly with development team के साथ होता है एंड फंक्शनल टीम के साथ है उसको हम पहले प्रेफर करेंगे, ये भी बताया गया है। तो दोस्तों इससे मुझे यही समझ में आ रहा है इनको ऐसा बंदा चाहिए जो पहले से इन सब काम को करता हो, जिसको नॉलेज हो अच्छा, और ये चाहते हैं कि उनको सीधा जो है हम यहाँ रिक्रूट करें और हमारा काम कंटिन्यू चले। ठीक है, ऑफिसर लेवल की इसके जॉब है, जॉब बहुत अच्छी है। अगर आप इस फील्ड से रिलेटेड हैं तो आपको जॉब ये अप्लाई कर ही देना चाहिए। कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं है, आपका नॉलेज काम आएगा, आपका इंटरव्यू में आपने जो भी पास्ट एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस के थ्रू आपको जो है नॉलेज अपना शेयर करना है, उसके बाद आपकी जॉब कंफर्म हो सकती है। अब देखो जॉब प्रोफाइल भी दिया गया है, डिप्टी मैनेजर जो सिक्योरिटी है इनकी क्या जॉब प्रोफाइल होगी। देखो, to improve the security arrangement at branches and office, यानी कि इनको सिक्योरिटी मैनेज करना है, ब्रांच और ऑफिस के अंदर जो सिक्योरिटी है उसको और अच्छे से इंप्रूव करना है। Carry out to the branches, organise periodic security drill, lecture etcetera, carry out effective liaisoning with various with various government agency and other administrative work related to the security officer desk. बस ये है इनका रोल कि आपका जो सिक्योरिटी जो सिस्टम है बैंक का उसको और ज़्यादा अच्छे से इम्प्रूव करना है। आपको देखना है कि कहीं भी कोई भी लीजनिंग ना रहे, आपको कहीं पे भी कोई ढील नहीं देनी है, आपको उसको अच्छे से मैनेज करना है, ठीक है। ओके, अब हम बात करते हैं मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट मैनेजर जो है इनकी क्या जॉब प्रोफाइल है। To monitor the performance of the product been handled, track best practice in the industry and explore solution relevant to the bank versus competitor. Bank के जो भी कॉम्पिटिटर है उनसे आपको स्टडी करनी है और आपको अपना जो प्रोडक्ट है उसको कैसे हैंडल करना है, उसको मार्केट में कैसे चलाना है, उसकी ट्रिक्स आपके पास आनी चाहिए। To develop a new product, also you have to develop a new product and review, modify existing product with a new increase profitability of the bank. आपको उसमें चेंज करना है, उसमें प्रॉफिटेबिलिटी कैसे हो सकता है बैंक के, बैंक के संदर्भ में आपको ये चीजें आपको देखनी है। To strategize, strategy, strategy and implement, to strategy, to strategy and implement business and promotional activities. आपको बिजनेस को प्रमोट करने के लिए प्रमोशनल एक्टिविटीज भी ऑर्गेनाइज करनी है। To manage day to day function and alternate, alternate channel to deliver of loan, loan भी डिलीवर करना है। A handle regulatory and security related issue related to the loan product. आपको अपने लोन प्रोडक्ट के लिए कुछ रेगुलेटरी, कुछ सिक्योरिटी सिस्टम को भी डेवलप करना पड़ेगा, ठीक है। फिर क्या है, various department of the bank ensure smooth to timely roll out of product. आपका प्रोडक्ट जो है अलग-अलग डिपार्टमेंट में टाइमली जो है रोल आउट हो, आपको टाइम मैनेज भी करना पड़ेगा। To monitor, track and organise all required SOP, manual, e circular, e lesson to proposed new product. आपको नए प्रोडक्ट के लिए एसओपी बनानी है, मैनुअल बनाना है, ई सर्कुलर बनाना है, ई लेसन्स बनाने हैं, इन सबको आपको बनाना पड़ेगा। ये पूरी आपकी जॉब प्रोफाइल है, ये आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप इस जॉब के लिए सेलेक्ट होते हो तो आपको ये सब काम करना पड़ेगा।
तो दोस्तों आप तैयार हो जाओ, मैंने आपको जो प्रोफाइल बता दी है एकदम क्लियरली मैंने आपको समझा दिया है। आपके पास एक्सपीरियंस अगर है और अपने एक्सपीरियंस के साथ में इस जॉब प्रोफाइल को कनेक्ट करते हुए अपना एक अच्छा सा इंटरव्यू मैटर क्रिएट कर लो, जिससे क्या होगा, जैसे ही आप इंटरव्यू के लिए जाओगे तो आपके पास इनके क्वेश्चंस के आंसर होने चाहिए। तो इसलिए मैंने आपको जॉब प्रोफाइल शेयर किया, इस प्रोफाइल के थ्रू आप इंटरव्यू के क्वेश्चंस को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हाँ, ग्रेड पे स्केल की बात करते हैं तो बहुत ही अच्छा ग्रेड पे स्केल है, आप देख पा रहे हो, बहुत अच्छा है, बेहद अच्छा है। तो आपको इसको अचीव करना चाहिए फ्रेंड्स, मेरे को लगता है कि आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखो how to upload a document, fees कैसे करना है, पहले आपको मैं फीस बता देता हूं, फिर आपको मैं इसका अपलोड डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई करने के लिए आपको इसमें जाना है H T T P S B I bank S B I slash careers में जाना है और W W dot S B I dot co dot in या करियर्स में जाना है, स्लैश करियर्स में जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड के थ्रू आप इसको रजिस्टर्ड करोगे और उसके बाद यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फी जो है वो है सेवन फिफ्टी, कितना है seven fifty for general, OBC and EWS candidate के लिए। उसके बाद fee payment will have to made online through payment gateway available, payment gateway के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। After ensuring of the particulars of the application form, candidate can require, candidate are required to pay the fee through payment gateway. No charge added in the application will be allowed thereafter, ठीक है, कोई चार्जेस नहीं है इसका। अगर आपने एक बार फी अप्लाई कर दिया है तो उसके बाद कोई चार्जेस नहीं है। Application fee once paid not refunded और on any account nor can be adjusted or any other examination or selection in the future। मतलब आपका फीस रिफंड नहीं होगा, आपको एक बार पे कर दिया है तो उसका आपको कोई भी रिफंड नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है। ओके, एक चीज और बता दूं, सेवन फिफ्टी रुपीज तो किसका लगेगा, ये भी चीज देख लो, सेवन फिफ्टी रुपीज लगेगा आपका अगर आप जनरल, ओबीसी एंड ईबीएस हो। लेकिन अगर आप SC, ST and PW category में आते हैं तो आपकी फीस है नील, जीरो, जीरो रुपीज है। अगर आप जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस में हैं तो सेवन फिफ्टी रुपीज, अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी में हैं तो जीरो रुपीज। क्लियर हो गया। अब है how to upload a document detail. देखो आपका रिज्यूम का PDF, ID PDF, proof and date of birth का पीडीएफ बनाओ, ठीक है, सबका पीडीएफ फॉर्मेट बनाना है आपको। Latest salary slip, experience certificate, caste certificate, OBC certificate, EWS certificate, ठीक है, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट, उसके बाद है discharge book if applying deputy manager security, अगर आपने कहीं से अपनी पोस्ट डिस्चार्ज हुई है तो उसका सर्टिफिकेट। तो ये सारे सर्टिफिकेट चाहिए जो जिसका आप पीडीएफ बनाओगे, ठीक है, ये सब पीडीएफ बनाओगे। फिर आपको बनाना है photograph file type size, photograph बनाने आपको फोटोज बनानी है अपनी, ठीक है, अपनी फोटो, फोटोग्राफ, फोटोग्राफ साइज का दे रखा है अलग से कि 50 केबी से 50 केबी के अंदर होना चाहिए, और ये इसका साइज है 200 मल्टीप्लाई 230, ये इसका साइज होना चाहिए। तो ये सब डिटेल दे रखी है। उसके बाद है सिग्नेचर, इसके बारे में आप पढ़ लेना। Capital letter should not be, shall not be accepted, signature जो है कैपिटल लेटर में नहीं होने चाहिए। 10 केबी से 20 केबी की फाइल होनी चाहिए, ठीक है। तो ये इसमें सारी डिटेल बताई गई है कि आपका जो है कैसे आपको अप्लाई करना है, आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, फोटोज का साइज एंड सिग्नेचर का साइज भी बताया गया है। Document file type size, all file must be PDF format में होने चाहिए, ठीक है। डॉक्यूमेंट पेज साइज ए फोर के पेज में होने चाहिए। फाइल का साइज जो है वो पचास, पाँच सौ के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपको ये देखो स्कैन करने के लिए क्या-क्या गाइडलाइन है उसके बारे में बताया गया है। 200 DPI यानी कि डॉट पर इंच आपको सेलेक्ट करके आपको सारी चीजें स्कैन करनी है, ठीक है। Procedure for uploading document, click, देखो आपको क्या करना है, therefore a separate link for uploading each document, click on the respective link and upload. सभी डॉक्यूमेंट के लिए अलग-अलग से लिंक दिए जाएंगे, उस लिंक पर क्लिक करके आपको इसको अपलोड करना है, ठीक है। पीडीएफ, डॉक, डीओसीएक्स फाइल जो भी होगी उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें सेव करना है। क्लियर हो गया। आगे देखो, आगे हम देखते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। देखो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, पहले आपका शॉर्टलिस्ट होगा, आपके ये सारे डॉक्यूमेंट जब जाएंगे वो उन चीजों को शॉर्टलिस्ट करेंगे और उसके बाद आपको कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए। The decision of bank to call to candidate for the interview shall be final. देखो अगर डिसीजन ले लिया बैंक ने किसको कॉल करना है वो फाइनल डिसीजन है, आप उसमें चेंज नहीं कर सकते या आप उसमें जो है उन पे आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकते। तो पहले क्या करेंगे, शॉर्टलिस्ट होगा। शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपको क्या बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। Interview will carry 100 marks, 100 marks का होगा। The qualify marks in interview will be will be decided by the bank. Bank decide करेगा कि क्वालिफाई मार्क क्या होगा। No correspondence will be entertained in the in this regard, ठीक है। उसके बाद क्या होगा आपका कि मेरिट लिस्ट निकलेगी, प्रिपेयर्ड होगी descending order of the basic of score obtained in interview only. In case more than one candidate score the cut off common, दोनों अगर दो कैंडिडेट है उनका कॉमन मार्क्स आ गया है तो हम क्या करेंगे, such candidate will be ranked According to their age descending order in the merit list उसको हम असाइन कर लेंगे, उसको हम जॉब के लिए प्रेफर कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये पूरा मैंने आपको डिटेल में एनालिसिस करके बताया है सारी चीजें, इसलिए थोड़ा वीडियो जरूर बड़ा हुआ है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको पूरा क्लियर हो गया। मैं आपको एक ही चीज कहना चाहूंगा, अगर आपने इस आपके पास क्वालिफिकेशन है और अगर आपके पास वर्किंग सर्टिफिकेट है तो आप अपनी जॉब प्रोफाइल जो मैंने आपको अभी बताई है उसको लिंक करते हुए अपना इंटरव्यू के लिए प्रैक्टिस करना चालू कर दें। आज ही फॉर्म भर दें, सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दें और इंटरव्यू का वेट करें। जैसे ही आपका इंटरव्यू कॉल आता है, 100 मार्क्स का इंटरव्यू होगा आपका और इंटरव्यू आपको अच्छे से परफॉर्म करना है, आपकी जॉब कंफर्म है। एक अच्छी जॉब है ये, इसको आपको करना ही है, इसमें कोई भी रिटन एग्जाम नहीं है। ठीक है, तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friend, have a nice day, bye bye.